जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्प स्टेडी क्लासे स्वे सुमिज जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल तीनों ही कालों की टॉफ सिक्ष्टी रचनाय यानि की 20 टॉफ रचनाय आदिक सकते हैं और जो भी सात्य अभी तक वॉट्सप गुरूप से नहीं जुड़े हैं, वह 9098609291 यह वाट्सप नंबर है और दोस्तों जो भी साती जॉइन मेंबर बनना चाहते हैं चैनल के, वह जॉइन मेंबर भी बन सकते हैं, दोस्तों आप जॉइन बटन पर किलिक करना है और join button पर आप click करोगे तो 3 plan आपके सामने होंगे 3 plan में दोस्तो सबसे पहले होगा silver plan जो की मात्र आपको 69 रोपे पे करना है और एक gold plan जो की 169 रोपे और एक दोस्तो diamond plan जो की आपको 299 रोपे पे करके आप join member बन सकते हैं तो सभी लोग वीडियो को like जरू करें start करते हैं दोस्तो आज का एवीडियो ठीक है जिन भी सातियों ने subscribe नहीं किया है वो please subscribe जरूर कर देंगे ठीक है तो start करेंगे आज का एवीडियो परमाल रासो की रचना कार कोण है दोस्तो एक चीज बताना परमाल मतलब क्या होता है पर मतलब दूसरों का माल मतलब सामगरी या कुछ भी तो परमाल और दूसरों का अगर माल चुराना है तो क्या करना पड़ेगा जगना पड़ेगा इस चोर लोग क्या करते हैं दूसरों का माल चुराते हैं तो वो रात में जगते हैं जग से बनेगा आपका जगनिक और क्या चुड़ाती हैं परमाल दूसरों का माल चुड़ाती हैं चोर रात में जग कर तो जगनिक ठीक है परमाल चुड़ाना है तो जगना पड़ेगा तो जगनिक परमाल रासो जैसे एक याला खंड कहा जाता है और ये दोस्तो इसके जो रचेता है वो कौन है जगनेक है ठीक है सबी लोगों को वैसे पता होगा अंगला है बीसल देव रासो के रचनाकार कौन है कई बार एकजाम में पूछी जाती है जब भी आदिकाल की बात आती है तो दो रचनाय पूछी जाती है एक तो प्रतिविलाज रासो दूसरी बीसल देव रासो ये दो रचनाय पूछी जाती हमेशा ठीक है तो बीसल देव रासो के आपको बताना है दो सेकंड में और दोस्तो आपको पता है कि बीसल देव रासो के रचनाकार कौन है वो है नर्पत नर्पती दोस्तों कितने होते हैं हैना 20 नहीं होते बोले 20 पती नहीं होते एक पती होता है हैना 20 पती नहीं होते 20 क्या नहीं होते पती नहीं होते तो नर्पती 20 नर्पती नहीं होते एक होता है ठीक है तो बीसल देवरासों के रचनाकार कौन होंगे नर्पती नाल ठीक है और वे अजमेर के सासक से संबन दित थे दोस्तों है ना ये जो बीसल दियो रास्ती है और ये गीती का बमाना जाता है इसको आपको याद रखना है अंगला है कीरती लता के रचनाकार कौन है कीरती लता दोस्तों आपको पता है कि कीरती उसी की फैलेगी जिसमें बिद्या है उस उसकी कीरती जगह जगह फेलेगी जिसमें विद्या नहीं है उसकी कीरती नहीं फेलेगी तो जो कीरती फेलेगी कब फेलेगी जब विद्या है तो विद्या पती है ना तो कीरती लता विद्या पती ठीक है विद्या है तो कीरती फेलेगी तो कीरती लता विद्या पती और दो कीरती लता और एक थी इनकी कीरती पता का कौन सी थी कीरती पता का और एक थी दोस्तों इनकी पदा वली ठीक है तो यह इनकी रचनाएं थी तीन तो पद लता पता का पद लता पता का ऐसे याद रखेंगे पद लता पता का तो यह तीन रचनाएं आपको याद रखना है और जिसमें बिद्या है उसकी कीरती पहलेगी, इस परकार से आद भी करेंगे, ठीके, वर्न रतनाकर की रचनाकर कौन है, दोस्तों आपको पता है, आप वर्न लिखते हो, वर्न, हैना जैसे आ अनार का, आ आम का, ये क्या कहलाते है, वर्न, तो वर्न, आप अंधेरे में पढ़ो अब मैं कभी दोस्तों आपको ट्रिक भी बताना है कौन सी एच्छी ट्रिक लगी है वो कमेंट वह पताना है वीडू के लास्ट में एक चेलेंज प्रसन दिया जाएगा तो उसका उतर भी आपको बतानाए ठीके रावल बेल, बेल समझते हैं आप दोस्तों बेल बजा दी, बुले यार बेल बजा दी बड़ा रोडा है, कभी-कभी आप जब सोते ही हो और कोई बेल बजा दे, तो सोने में रोडा बन जाती है कौन? सोने में रोडा बन जाती है बेल, सोने में रोडा बन जाती है बेल, तो रावल बेल बन जाती है क्या रोडा, तो रावल बेल की रचनाकार कौन होगे? रोडा कभी, रोडा कभी, यानि कि या नम्मर आपका बेल को सही हो जागा, ठीक है? आपने कभी-कभी अनुगाउग किय सोए डेसे ही आप आप किसी ने बेल बजा दी बाहर से तो रो़ाँ डोला रोला कभी कि ठीक है अंगला है ढोला मारुरा दुह के रिचनकार कौन है दोस्तों आपको पता हिए ढोल और ढोल बही बजा सकता है जो धोल बजाने में कोसल है धोल बजाने में जो कोसल है बही धोल बजाएगा तो धोला मारूरा दोहा की रचनाकार कौन होंगे कोसल लाव है ना इड़े को धोल बजा रहे हैं क्योंकि यह क्या है कोसल है धोल बजाने में है ना तो धोल से धोला मारूरा द रासो की रिशनाकार कौन है चार विकल्प हैं और आपको पता है दोस्तों आपने गदर फिलम देखी होगी गदर फिलम देखी है शनी देवल अकेले और शनी देवल क्या करते हैं विजय प्राप्त करने के लिए नल उखाड देते हैं विजय प्राप्त करने के लिए क्या अखार दिया. है ना, विजय प्राप्त कलने के लिए नल अखार दिया तो नल्ल सें भाट किये रचना है, कई बार पूछी भी गई है. ठीक है. अंगला है, प्रत्वी राज वाजरासो के रचनाकार कौन है दोस्तों? प्रत्वी राजरासो और आपको पता है यह प्रत्वी है और इसका एक मात्र उपगरह कौन है चंदरमा तो यहाँ पर प्रत्वी आया है तो इसका उपगरह भी कहाँ पर आएगा यहाँ उपगरह आ जाएगा तो प्रत्वी का उपगरह चंदमा तो चंद बरदाई प्रत्व प्रवी का उपकर है चंद्रमा तो चंदबरदाई यह नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अगला है दोस्तों जवाहरे खुसरभी की रचनाकार कौन है जवाहरे खुसरभी और आपको पता है कि जवाहर हीरा मौती जवाहर एक किसके पास होंगे गरीब के पास कि अमीर के पास इजवाहर हैं कि जवाहर है आपको बताना है जवाहर के रचनाकार कौन है तो चार बेकल पेकलब हैं और आपको पता है दोस्तों कि जब एक पती एक पतनी अपने पती के लिए करवा चोथ की ब्रत रखती हो जब चली मेंसे बहचांद को देखती है तो चांद कैसा नजराता है मधुर कैसा नजराता है मधुर तो मधुकर है ना मैंक मतलब भी चंद्रमा होता है और चंद्रमा की चंद्रिका को जब पतनी देखती है तो जो चंद्रिका है वो कैसी नजराती है मधुर तो मधुकर है ना जै मैंक जस चंद्रिका कैसी नजरा रही है मधुर से मधुकर ठीक है जै म अंगला है खुमान रासो के रचनाकार कौन है दोस्तों आपको पता है खुमान मतलब होता है दीर गायू खुमान मतलब क्या होता है दीर गायू लंबी आयू ठीक है लेकिन खुमान रासो खुमान एक पदवी भी थी सेवाजी की है ना इन्हें खुमान की पदवी दी गई थ कभी कभी कोई दल का पती बिजय प्राप्त करता है तो उसे गुमान हो जाता है गुमान तो गुमान से खुमान गुमान से खुमान है ना दल का पती अगर बिजय हो जाता है तो उसे गुमान हो जाता है तो खुमान तो खुमान रासों की रचनकार दल पती बिजय ठीक है इस से आपको याद रखना है, दोहा कोश की रचनाकार कौन है, दूस्तों आपको पता भी तो है, आप बोलोगे सर, सर से सरहपा और दोहा सुनाओ से सो दोहा कोस है ना ट्रेक अगर मैं इधर लिख दूँ कि ट्रेक सर दोहा सुनाओ सर से सरहपा दोहा से दोहा कोस तो दोहा कोस की रचनाकार सरहपा ठीक है अंगला है स्रापकाचार की रचनाकार कौन है हिंदी की प्रत्थम रचना मानी जाती है दोस्तो और ये जो स्रापकाचार है आपको पता है कि जेंधर में बैक्ती जब भगवान के पास जाता है तो स्रापक बन के जाता है भगवान के पास है ना है ना और भगवान को क्या बोलता है देव तो स्राबक जाता है किसके पास देव के पास स्राबक बनकर जाता है वेक्ति देव के पास तो स्राबका चार के रचनकार कौन होंगे देव सेन ये देखो ये वेक्ति स्राबक बनकर गया है किसके पास भगवान या फिर देव के पास ठीक है तो स्राबक बनके जाना है देव के पास तो स्राबकाचार के रचनकार देव सेन 933 इसका रचनकाल माना जाता है 933 इस भी ठीक है स्राबकाचार की और प्रत्रम रचना है हिंदी की अंगला है बुद्धी रास के रचनकार कौन है बुद्धी रास दोस्तों यहां पर बोई तो पूछी गया है कि बुद्धी साली तो बुद्धी साली बद्रसूरी बुद्धी रास साली बद्रसूरी और किसी कि साली भी बहुत बुद्धी मान होती है बोलते हैं जिस जिसकी साधी हो गई बोले मेरी साली बहुत बुद्धी मान है तो बुद्धी से बुद्धी और बुद्धी साली यह से याद रखना बुद्धी साली वो बुद्धी साली लोग हैं तो बुद्धी साली से बुद्धी रास साली से साली वद्र सूरी है ना तो बुद्धी साली इस प्रकार से अंगला है रेबंत गिरी रास की रिचनाकार कौन है चार बिकल् प्राप्त करनी थी, बहुत सारे राजा सोचते थे कि रेबंत गरी पर क्या करनी है, बिजय प्राप्त करनी है, काई पर रेबंत गरी पर, तो रेबंत गरी रास की रचना कार कौन होगे, बिजय प्राप्त करनी है, तो बिजय सेन सूरी, रेबंत गरी पर क्या प्राप्त करना Ćस लगा के जाते हैं चंदं की आस यह महासा है छंदं यास sytuारी चंदं न की ऑस तो आस गू कभी की है कुमार पाल पिर्ति बोत के रचनाकार कौन है कुमार पाल पिर्ति बोत दोस्तों आपको पता होगा आज कल के जो कुमार है वो सौम रस बहुत पी रहे हैं सौम है ना कुमार लोग सौम रस पी रहे हैं तो सौम प्रभ सूरी सौम प्रभ सूरी इस प्रकार से याद करेंगे कुमार लोग सौम पी रहे हैं तो सौम प्रव सूरी है ना डी नमबर आपका बिलकुँ सही हो जाएगा कुमार पाल पिर्थी बोद करचनाकार सौम प्रव सूरी कच्छुली रास करचनाकार कौन है कच्छुली रास आपको बता है दोस्तों, आपसे मैं पूछू ली, कच्छू ली, बजार गए थे कच्छू ली, बोले हाँ, मैंने तलक लगाकर प्रग्या ली, है ना, प्रग्या तलक, है ना, इस परकार से, मैंने प्रग्या ली, तलक लगाकर, तो प्रग्या तलक, कच्छू ली रास, कच् रहे प्रग्यां ले रहे हैं प्रग्यां यानि की प्रितिग्यां है ना बोई ले रहे हैं तो कच्छू ली प्रितिग्यां ली ते लग लगा कर ठीक है इस प्रकार से जैचंद प्रकास की रचनाकार कौन है दोस्तों चार बिकल्ब हैं और आपको पता है दोस्तों कि केदार का प्रकास करना है तो चंद्र मारे का करना है करना Schon तो केदारनात भट केदार भट की रचना है जय चंद प्रकास जय मैंक जस्त चंदरी का यह मदुकर की है है ना और जय चंद प्रकास यह केदार भट की है ठीक है अंगला है दोस्तो हमीर रासों की रचना कार कौन है दलपती बेजय सारंग धर केदार भट या फिर स्वाम प् पूंची गई है याद रख लेना इस सारंग धर की है किसकी है सारंग धर ठीक है हमीर रासो सारंग धर सबसे पहले आपसे प्रस्ण पूंचा जाएगा और ट्रिक आपको बतानी उत्तर आपको बतानी होगी फिर ट्रिक मैं आपको बताऊगा ठीक है सबसे पहले आपको बताना भरत मिलाप, सत्य बती कथा और अंगध पैच की रचनाकार कौन है। इस चार बिकलब हैं दोस्तों, चारों मैंसे आपको बताना है दो सेकंड आपको दिये जाती हैं। और आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा इस्वरदास, इस्वरदास दोस्तों हमारे इस्वर कौन है, बोले हमारे इस्वर तो कौन है, स्री राम है, तो स्री राम से किसका मिलाप हुआ था, भरत मिलाप, भरत का मिलाप हुआ इस्वर से, तो भरत मिलाप इस्वर्दास की हैना इस्वर की कथा सत्त होती है तो इस्वर्दास हैना इस्वर की किरपा से अंगद ने पैर जमाया था आपको पता होगा लंका में हैना अंगद ने कहा कि ये तो मेरे स्रीराम की किरपा है तो किसकी किरपा से इस्वर की किरपा से स्रीराम की किरपा से तो अंगध ने पैर जमाया इस्वर की किरपा से तो अंगध पैज भी किसकी होगी इस्वर दास की ये असे याद रखेंगे भरत मिलाप, सत्वत्ति कथा और अंगध पैज ये तीनों ही रचना है दोस्तो यहां पर चित्र में देखो कैसे भरत का मिलाप हो रहा है स्री राम इस् बन में मिरगा को मार रहे हैं है ना स्री राम मिरगा के पीछे दोड़ रहे हैं बन में तो मिरगा के पीछे दोड़ रहे हैं कहां पर बन में तो कुतुबन कुतुबन ठीक है है ना बन में मिरगा के पीछे दोड़ रहे हैं तो मिरगा बती की रचना कार कौन होगे कुतुबन यानि कि दी नम्मर आपका बिल्कुछ सही होगा और दोस्तों आपको पता है कि इस रचना को मरगावती को जो है आचार रामचन सुखने सूफी काबधारा की पिर्थम रचना भी माना है है ना तो ये चीज भी आपको याद रखनी है अगला देखो अबध बिलास की रचना कार कोन है अबध बिलास दोस्तों आपने मैंने आपको कई बार बताया है कि अबध का लाल अबध का लाल है ना अब वो गाना पड़ती ना कि बना की अबध पुरी ससुराल बराते को को जैहते तो अबध का लाल इतना वस्याद रखना, अबद का लाल तो लाल डास, अबद विलास की रिचनाकार कौन होगे, लाल डास, यानि कि आपका D नमबर बिल्को सही हो जाएगा, अगला देखो, रामायड महानाटक की रिचनाकार कौन है, दोस्तों आपको पता है, आप रामायड पढ़ते हो, और आपको पता है, कि रामायड हमारी क्या है, प्राण है, रामायड हमारी प्राण है, तो रामायड महानाटक की रिचिता कौन होगे, एक कॉस्चिन पूछा गया है कई बार, रामायड हमारी प्राण है तो प्राण चंद चोहान, है ना, प्राण चंद चोहान, यानि कि सा नम तो मैं अगर आपको पड़ाई करबा रहा हूं ट्रिक दे रहा हूं तो आपका ध्यान अग्र नहीं जाना चाहिए तो ध्यान मंजरी और कहा नहीं जाना चाहिए तो ध्यान मंजरी और कहा नहीं जाना चाहिए अग्र तो इसकी रचनाकार कौन होंगे अग्रदास ठीक है ध्य जान अग्र कहीं नहीं जाना चाहिए है ना तो अग्रदास एनि कि जो बी नंबर है वो आपका बिल्कु सही हो जाएगा हनुमान नाटक के रेचनाकार कौन है दोस्तों आपको बताना है इसके पहले मैंने लगभग 30 से 35 वीडियो दोस्तों टिर्की वीडियो डाल दिये हैं वो जरूर देखेंगे सब कुछ याद करवा दिया हिंदी साहित में और हनुमान नाटक और दोस्तों आप हनुमान के बात करोगे है ना तो हनुमान ने दिखा दिया कि मेरे हिरदय में राम है ऐसे सीना पाड़के चित्र में देखो मेरे हिरदय में स्री राम है कौन है स्री राम, तो हिर्दय राम, बोले देख लो हिर्दय राम है, है ना, तो हनुमान नाटक की रिचनाकार हिर्दय राम, हनुमान की हिर्दय में राम ब्राजमान है, तो हनुमान नाटक हिर्दय राम, ठीक है, इस प्रकार से, हंसा वली की रिचनाकार कौन है दोस्तों, चार अगर हसना ही है तो है ना तो इनसे बोल दो साइट में जाके हस लें तो हस लें तो हनसा वली और साइट में तो इसाइट असाइट साइट है ना साइट से साइट तो हसें साइट में जाके तो असाइट ठीक है हनसा वली यह साइट की रचना है साइट में जाकर हसो तो हसो हसााइट में तो हंस्सा वली साइट की झीם थेकिhogyan रूप मंझotरी करें डेशनाकार कौ教 κάν। नंद दास नंद दास हैं अब नंद दोस्तों आपको पता है यह देखो इस तास बहू और नंद है ना और आप जल्दी बताओ रूप किसका अच्छा लग रहा है रूप किसका अच्छा लग रहा है किसका नंद का बोले नंद का रूप बहुत अच्छा है नंद का रूप ज अब आप से कभी पूछा जाएगा रूप मंजरी बोले रूप तो नंद का अच्छा है सर तो नंद दास है ना याद रख लेना कष्ण भक्ति साका के एक अभी थे और इनके गुरू का नाम था बिठ्थलनात ठीके तो नंद दास बी नम्मर आपका बिलकुस सही हो जाएगा और दोस्तो आपको बताना भी है लाश्ट में की सबसे अच्छी टरेक कौन सी लगी है ग्यान दीप की रचनाकार कौन है चार बे कलब हैं दोस्तो दो सेकन में आपको उत्तर बताना है और आपको पता है कि ग्यान नया नभी नभी ग्यान सीखना चाहिए पुराना नहीं न नभी नभी ज्यान हमें सीखते जाना चाहिए नभी नभी तो ग्यान दीप की रचनाकार कौन होंगे बोले सर नभी नभी ज्यान सीखना है तो कौन सेखनभी है नभी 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 नया नया तो सेखनभी की रचना है कौन सी ग्यान दीप यानि कि जो आ नमबर है वो विल्कु सही हो जाएगा अंगला है भक्त माल की रचनाकार कौन है दोस्तों भक्त माल आपको पता है कि अगर भक्तों को नभ में जाने मिले तो ये नभ में भी चले जाएंगे बोले इस वर नभ में हैं अब आप यहां से चले जाओ तो भक्त भक्ती के लिए नभ में चले जाएंगे तो भक्त माल की रचनाकार कौन होगे भक्त, भक्ती के लिए कहां जा रहा है नभ में तो नाभादास है ना नभ में तो नाभादास भक्त माल की रचनाकार नाभादास तो इस प्रकार से देखो यहाँ पर भक्ती, भक्त और भगवान अगर भगवान की भक्ती के लिए नभ में जाना पड़े तो नभ में भी चले जाएंगे भक्तमाल नावादास इस प्रकार से कई बार पूची गई है अंगला है आपको वरवे रामाण की रचना कार कौन है दोस्तो आपको पता है कि मैंने आपको याद कर भाई थी तुलसी दास की पूरी रचना है कौन सी रचना ब्रज में है कौन सी अबदी में है मैंने आपको बताया था कि जिस रचना में राम और मंगल आए जिस रचना में राम और मंगल आए वो समझो अबदी भासा की ठीक है और बाकी ब्रज भासा की है ना इनकी जो बारा प्रमानक रचनाय मानी गई है उन मैं से ठीक है तो बरबे रामायन दोस्तों किसकी है तुलिसी दास की अब इसको कैसे याद रखोगे अब ये तुलिसी द बार बार रामाइड इतना बार बार रामाइड वर्वे रामाइड वर्वे रामाइड तुलसी दास ठीक है अब दी भास हमें हैं अगला बताना है आपको अनुराग बासरी के रचनाकार कौन है दोस्तों अनुराग मतलब होता है प्रैम प्रैम अर्था प्यार तो आपको बत तो कौन नूर जहां बहुत सुंदर थी तो इनसे लोग क्या करते थे प्रेम करते थे अनुराग रखते थे तो अनुराग बासुरी की रचनाकार कौन होंगे नूर मुहम्मद बोले अनुराग किसे रखते थे नूर से अनुराग किसे रखते थे नूर से तो अनुराग दोस्तो चार विकल्पे हैं और एक चीज बताना कि यहां पर आया है ताई और आपको पता है सबके घर में ताई और ताउ होते हैं ताउ जी ताई जी होते ना तो ताई क्या करती हैं नारायन की बारता सुनाती हैं लच्मी नारायन ये लच्मी नारायन है और लच्मी नारायन नारायन की बारता सुनाते हैं नारायन की हैना कौन ताई तो छेताई बारता नारायन दास यानि कि आपका जो उत्तर है वो ए नमबर बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है दोस्तो दान लीला की रचनाकार कौन है दान लीला और आपको पता है दोस्तों कि जो दान करते हैं और हमेशा दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन दाता है जो दान नहीं करते हैं उन्हें नहीं पता ये चीज लेकिन जो दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन दाता है तो दान लीला की रचनाकार कौन होंग दान लिला की रचनकार होंगे दोस्तों कौन परमानन्द आता है तो परमानन्दास और दान लिला रस्खान की भी रचना है ठीक है याद रखने ना रस्खान की भी है और परमानन्द की है है ना रस्का दान करने में परमानन्द आता है रसका दान करने में इस प्रकार से याद रखने ना रसका दान करने में परमानन्द आता है तो दान से दान लीला और रसकान की भी है और परमानन्द की भी है है ना ये भी आपको याद रखनी है ठीक है दान लीला की रचनाकार राम चंदरिका की रचनाकार कौन है दोस्तों कि रचना है आपको पता है कि राम के केस चंद्रिका से चमक रए तो राम चंद्रिका किसकी रचना होगी क्या चमक रए केस चमक रए तो केस वदास है यहां पर देखो, राम के केस चंदरिका से चमग रहे, तो राम चंदरिका केस ओधास अधिकानस लोगों को पता है, अंगला है, अनेकर्थ मंजरी के रचनाकार कौन है, तो हमने पढ़ा था बहाँ पर नंद, नंद के कई अनेकर्थ निकलते जैसे, एक नंद बहू की नंद ह वो ुखدم गई, ठीके, दूसरी नंद क्या हो गई? नंद बाबा हो गई, है ना, तो अनेकर्थ निकल रहे हैं न नंद के, क्या निकल रहे हैं? अनेकर्थ निकलते हैं नंद के, तो अनेकार्थ मंजरी किसकी रचना होगी, किसकी होगी, अनेकार्थ किसके निकल रहे हैं, अनेकर्थ निकलते हैं नंद के, तो नंद दास, रूप अच्छा है नंद का, तो रूप मंजरी नंद दास, नंद के अनेकर्थ निकलते हैं, तो नंद दास, है ना, नंद के अनेकर सिसर की अनेकर्थ निकलते हैं नंद के एक नंदकार्थ होता है बहु की नंद एक नंदकार्थ होता है नंद बाबा तो यह से अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो अनेकार्थ मंजरी नंद दास ठीक है दोस्तो भक्त नामावली की रचनाकार कौन है भक्त नामावली अभी हमन औरिजिनल भक्त होटे हैं इनके नाव ये प्रतिवी है और जो इनके नाम धुरब। पर लिखवाना है तो भक्त नामावली मुत की रिचना होगी ध्रबदास आपको पता है प्रतिवी के दो ध्रोब है उत्री sindi दक्ष्री ध्रोब है ना और इनके नाम कहा लिखवाना है ध्रोबों पर लिखवाना है भक्तों के नाम तो ध्रोबदास की रिचना होगी कौन भक्त नाम अबली ठीक है अंगला है सुदामा चरित की रिचना कार कौन है दोस्तों यह जो सीन है आपने यह बाला वीडियो सोदामा जी तो सोदामा चरत की रचनाकार कौन होंगे नरूत्तम दास है ना नरूत्तम दास इनकी मित्रता बहुत अमर थी दोस्तों है ना आपने देखा होगा जिसने भी देखा है वो देखता ही रह जाता है सीन और सोदामा चरत यानि की सोदामा नरों में उत्तम थे तो न रूत्तनदास ठीक है अंगला है सीतायन की रचनाकार कोँ है दोस्तो सीतायन यानि की 19 का उत्तर आपको बताना है मैंने बहुत सारी रचनाए इसलिए नहीं रखी तुलशीदास की सूर्दास की कि आपको पता है और मैंने पहले भी करवा दी हैं एसी रचनाएं रखी है जो परिक्षाओं में भी आती हैं और आपको पता भी ना हो, है ना, ऐसी कुछ कठिन सी, बाकि तो आपको तुलशी दास की पता है, सूर्दास की पता है, कबीर दास की बीजग पता है, बो रख सकते थे, लेकिन बो भी हम बता देंगे बाद में, लेकिन अभी बहुत ही और थोड़ी सी कठिन बाली, सीता यन की रचना कौन है दोस्तों, आपको पता है, कि सीता किस की प्रिया थी, यह देखो, सीता राम की प्रिया थी, सीता राम की प्रिया थी, तो राम प्रिया सरनदास, और राम की सरनदास में रहती थी, तो राम प्रिया सरनदास, तो राम क या सरनदास ठीक है यानि कि जो आनम्मर है वो आपका बिलकुस सही हो जाएगा ठीक है अंगला बताना है दोस्तो युगल सतक की रचनाकार कौन है यह चार बिकल्प है और आपको देख रहा होगा बैगन रखा भटा भटा आपके सामने रखा है भटा एक भटा नहीं रखा क कितने भटा रखे हैं युगल भटक रखे हैं वनलब जोड़ा रखा है जिसे हम युगल बोलते हैं युगल है ना और बोलते हैं जुगल जोड़ी है यार आपकी तो जुगल युगल ठीक है तो युगल युग है ना युग कहेंगे इसे युग तो युग से युगल और युगल काई का युगल है ये भटा का युगल है तो स्री भट युगल से युगल सतक और युगल सतक स्री भट है ना भट याद कर ली ना भटा के भट के भटा के क्या युगल भटा के युग तो युगल सतक स्री भट ठीक है अब जो आपका कोस्चन है दोस्तों सब्द र रसाइन की रचनाकारक पौण है सब्द रसाइन है और चार दो सेकंड आपको दिये जाते हैं, तब तक मैं आप को बता दूँ कि सब्द को रसाइन देव थे हैं न कि हम बोलो से न किया रासन-pani देव रासन-pani देव यह सब्द को रासन पानी देव, सब्द को क्या दो, रासन पानी देव, तो देव से देव कभी, यानि कि आपका जो सी नमबर है, वो विलकोश सही हो जाएगा सब्द को, अब क्या से याद रखोगे, सब्द को रासन पानी देव, यानि कि सा नमबर ठीक है अगला है कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार कौन है दोस्तों आपको कुछ नया करना होगा रचना ये अगर याद करनी है तो बेवहारे की जीवन से जोड़ना होगा ट्रिक बनानी होगी ठीक है रिलेट करना होगा अब आपको बताना कभी कुल कल्पतरू की र ने कुल की चिंता रहती है तो यहां पर आया है कुल और कभी कुल कल्प तरू की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे चिंता रहती है तो चिंता मनी यानि कि आपको जो विकल्प नम्मर दी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है अगला है दोस्तों ब्रह वारीस की रचनाका कॉन हógें चार विकलप यें और दो सेकेंड आपको दिये जाती है और आपको पता है कि जब रह होता है किसी व्यक्ति को तो उसको कुछ समझ्छ में नहीं आता बहल की सा बन जाता है तो ब्रह1 कί कौन होंगे? बोधा, बोधा कभी होंगे, यानी सा नम्मर आपका बिलकु सही हो जाएगा, जब ब्रह की बारिस होती है, तो ब्रह Ki बोधा बन जाता है, बैसे ही रचना है ब्रह बारिस, और ब्रह बारिस की रचना कार कौन है? बोधा, याद रख लेना, यह सिर्फ रिलेट और याद करने का तरीका है, ठीक है, तो सा नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा, अंगला देखो, छंद माला की रचना कार कौन है दोस्तों, बहुती वड़ीया रचना पूची जाती है, ये छंद माला कई बार पूची गई है, के सव दास जी की विज्ञान गीता, राम चंद माला, ये रचना है, पूची जाती है, इनकी कभी प्रिया, रसक प्रिया, लेकिन ये छंद माला आपको याद नहीं होती दोस्तों, लेकिन आज याद हो जाएगी, कि छंद की माला हमें कहां पहनना है, केसों में, ये देखो, केसों में हमें छंद की माला पहननी है, केसों में है ना तो केस अउदास इस प्रकार से अंगला है कबित रतनाकर की रचनाकार को है दोस्तों सबसे most important रचना है रीती काल की और हमेशा पूछी जाती है तो कबित रतनाकर की रचनाकार चार विकल्प है और दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और आपको पता है दोस्त कि जो सेना है वो हमारी रतन के समान है हमारे देश की सबसे अनमोल जो रतन है वो हमारी सेना है तो सेना रतन है तो कवित रतना कर कि रचना कार कौन होंगे कौन होंगे रतन है तो सेना पती सेना पती यानि की बी नम्मर आपका बिल्कु सही है अब आप कभी नहीं भोलना दोस कौन है दोस्तों मादवा नल काम कंदला है ना दोस्तों नल का काम करते करते अलम बिगड़ जाता है तो आलम जी इसकी रचनाकार होंगे यानि कि बिकल्प नम्मर आपका आलम के लिए है एक आलम के लिए और माधवानल कामकंदला ये दो रचना हैं आलम की है ना तो आलम आपका बिल्कुष सही हो जाएगा है ना अगला है दोस्तो रतन हजारा की रचना कार कौन है इससे पहले लगबक 25 वीडियो टिर्की वीडि साहत अकादमी से पुरुष्कुत रचनाय, ज्यान पीट, ब्यास सम्मान से सब कुछ यात करवाया है हिंदी साहत में, तो प्लेलिस्ट में जाकर कि अवस्य देखना है, और रतन हजारा के जो रचनाकार हैं वो कौन हैं, और एक चीज बताना दोस्तो, हजार और रतन कहां पर हैं, प्रतिवी में, यानि की प्रतिवी से हैं, है ना, हजार और रतन प्रतिवी में हैं, कहां पर प्रतिवी में, तो प्रतिवी से हैं इसकी रचनाकार होंगे, और प्रतिवी से हैं किसका वास्तविक नामता रस निधी, है ना, रस निधी का वास्तविक नामता प्रतिवी से हैं है ना तो याद रख लेना रतन हजारा रस निदी या फिर प्रत्वी से हैं तो सा नम्मर आपका यहां पर बिल्कुत सही हो जाएगा अंगला कोश्चन है दोस्तो सकुंतला नाटक की रचनाकार कौन है चार विकल्प हैं देखो आपने रामायन महानाटक पूछा गया आपसे हनुमान नाटक आपसे पूछ दिया अप परिक्षों में और सकुंतला नाटक यह तीनों नाटक पूछे जाते हैं दोस्तो हैना हनुमान नाटक हिरदयराम हैना और रामायन महानाटक प्रानचंद चोहान और इस सकुंतला नाटक भी आपको याद रखना है और इस स संकुंतला नाटक करने से बाज नहीं आती तो नेवाज संकुंतला नाटक करने से बाज नहीं आती तो नेवाज और दोस्तों रामायड महानाटक मैंने आपको याद करवाया था कि रामायड महानाटक रामायड हमारी क्या है प्राण है तो प्राण चंद चोहान है ना और हनुमान जो है अपने हिर्दय में राम को रखते हैं तो हिर्दय राम हनुमान नाटक हिर्दय राम राम है तो प्राणचंद चोहान हनुमान हिर्दय में राम रखते हैं तो हिर्दय राम और सकुंतला नाटक करने से बाज नहीं आती तो नेवाज ठीक है यह आपको याद पताना होता है और प्रबोध पचासा कि जो रचनाकार है वो कौन है पदमाकर आपको दोस्तों पचास पदम चलना है पचास कदम या फिर पचास पदम क्या है पचास पदम चलना है तो पदमाकर पचास पदम चलना है तो पदमाकर इनकी रचना ये गंगा लहरी है दोस्तों गंगा लहरी है, जगज दुनोध है, प्रबोध पचासा है, यह रचना है हमीशा पूछी जाती है, प्रपदमाकर जी की, ठीके, अंगला प्रसने हेत तरंगणी की रचनाकार कौन है, हेत तरंगणी के बताना है दोस्तो, अब एक चीज बताना, कि अगर दोस्तो आपके उप रचनाकार कौन होंगे, हेत तरंगणी की रचनाकार होंगे दोस्तो, किरपा राम और हम तरंगणी आपने पड़ा होगा माखलाल चतरवेदी का, हेत तरंगणी है ना, हेम तरंगणी माखलाल चतरवेदी की और हेत तरंगणी किरपा राम की, क्योंकि हेत किरपा राम की होत अगला है अध्यात्म प्रकास की रचनाकार कौन है दोस्तों अगर आप अध्यात्म के जीवन में का प्रकास अगर आपके तो आपको क्या मिलेगा सुक्ष, तो सुकदियो मिस्त्र इसके क्या हो जाएंगे रचना कार हो जाएंगे किसके अध्यात में प्रकास की ठीके तो सा नम्मर आपका बिलकु सही हो जाएगा अंगला है सिवुराज भूशन की रचना कार कौन है है ना और सिवराज भूषन की जो रचनाकार है कौन है भूषन और भूषन को जा उपनाम है ये भूषन उपनाम है इनका बाकि इनका बास्तविक नाम कुछ बिद्वान गंसयाम मानते हैं और कुछ बिद्वान मनीराम मानते हैं है ना तो ये याद रख ले ना भूषन ये स सिवराज भूसन इनकी रचना है, चातर साल दसक है, सिवराज भूसन है, है ना, और अंगला है, यमुना लहरी की रचनाकार कौन है, चार विकलप आपको दिये जाते हैं, दोस्तों, यमुना, और आपको पता है, गंगा लहरी पदमाकर की है, लेकिन यमुना लहरी, यमुना यमुना लहरी चित्र के माध्यम से देखो दोस्तों यमुना में इस सेश नांग को पकड़ने कुंद गयते ग्वाल यानि की स्रीक्रष्ण है ना यमुना लहरी तो यमुना लहरी ग्वाल कभी की और गंगा लहरी पदमा करकी यह चीज याद रखनी है अंगला है सभा मंदन क कोई सी हो सभा आपने देखी होगी दुनिया में बहुत सारी सभाएं होती है लेकिन सभाओं में गरीबों का बोल बाला नहीं होता किसका होता है अमीरों का बोल बाला होता है आपने देखा होगा अमीरों का बोल बाला होता है तो सभा मंदन की रचनाकार कौन होंगे अमीर का होता है तो अमीर दास कौन होंगे अमीर दास अब याद रख लेना मैं पूछूँगा सभा मंदन किसका है तो आप बोलोगे सर सभा में गरीबों की पूछ नहीं होती अमीरों का बोल बाला होता है तो अमीर दास ठीक है यानि कि सा नम्मर आपका बिल्कु सही होगा और आपको पता है कि रीती काल में कौन सा ऐसा कभी है जो इसके की लताएं फैला रहा था, कौन फैला रहा था, आपको पता है कि इसके की लताएं फैला रहा था तो वो फैला रहा था घनानंद, घनानंद कभी थे जो इसके की लताएं फैला रहे थे, यानि कि जो डी नम्मर है व लताएं फेला रहती कौन घनानंद यानि डी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो सुधा निधी की रचनाकार कौन है अब चार बिकल्प में दो सेकेंड आपको दिये जाते हैं सुधा निधी सुधा मतलब होता है दोस्तो अमरत है ना और अमरत की अब तोस कभी है ना सुधा समझते हैं बच्चे अगर तोस मिल जाए तो तोस्ट कभी ठीक है तोस कभी हो जाएंगे इस प्रकार से सुधा निधी की रचनाकार कौन है तोस कभी है अंगला है दोस्तो नौरस तरंग की रचनाकार कौन है नौरस आपको पता है दोस्तो आप आप बोलते हो सर मुझसे नौरस नहीं बनते नौरस नस रसम पढ़ते न कितने होते हैं नौ होते हैं नौ हैना दो मिलाके ग्यारा हो जाते हैं देके नौरस आप पढ़ते हो तो नौरस में अगर आपको पिर्बीन होना है पिर्बीन होना है तो क्या है यहाँ पर पिर्बीन क का बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है आप भी नौरस में प्रवीन हो तो बेनी प्रवीन नौरस तरंग की रचनाकार बेनी प्रवीन इस परकार से याद रखेंगे सुजान चरित की रचनाकार कौन है दोस्तों याद रख लिना इस सुजान घनानंद की प्रेमी क्या थी लेकि कभी है ना सूजन आ गई तो सूधन कभी सोजान चरित की रचनाकार कौन होंगे सूधन कभी क्योंकि सोजान के प्रहर में क्या गई सूजन तो सूधन इस प्रकार से देखो यह सूजन आ गई और सूजन आ गई तो कौन होंगे सूधन कभी होंगे अब कभी बूलना नहीं बो अपने अंगों को दर्पण में देखकर क्या लेते हैं लोग रस लेते हैं तो रस लीन अंग को अंग को दर्पण में देखकर रस लीन है ना अंग को दर्पण में देखकर रस लीन चित्र को देखो और उत्तर बताओ अंग को दरपन में देखकर रसलीन यानि सा नम्मर आपका विल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला है काब कल्पद्रूम की रचनाकार कौन है दोस्तों काब कल्पद्रूम हमने कवित रतना कर परी थी कि हमारी सेना जो है वो रतन है और दोस्तों आपको पता होगा कि जो सेना होती है वो ब्रक्चों की ओट लेकर के बच बच के दुस्मनों पर क्या करती है बार करती है तो काईपर ओट लेकर के कल्प ब्रक्च आपने सुना होगा एक कल्प ब्रक्च नाम सुना होगा कल्प कल्प आया है तो कल्प एक ब्रक्च होता है और ब्रक्च की ओट ले लेकर के है ना हमारी सेना क्या करती है दुस्मनों पर बार करती है तो कौन करती है सेना तो काब कल्प द्रोम कल्प अब कल्प याद रख लेना कल्प ब्रक्च और कल्प ब्रक्च की ओट लेके सेना दुसमनों पर बार करती है तो सेना पती, सेना हमारी रतन है तो कबित रतना कर ये सेना पती की रचना है हो जाएंगी जो हमेशा पूची जाती है दोस्तो अब आपको बताना है कौन सी ट्रिक सबसे अच्छी लगी है कमेंट में जरूर आपको बताना है जितने लोग भी देख रहे हैं और साथ ये चेलेंज प्रसन हैं आपका कि इसक नामा की रचनाकार कौन है हमने पढ़ा था इसक लता अब इसक नामा की रचनाकार आपको बताना है हैना कमेंट में आपको लिखना है कि सर इसक नामा की रचनाकार ए है ठीक है आप लिखेंगे और ये चार कभी दिये हैं इनकी अगर रचनाएं आपको याद आती है तो ये चार कभी की रचनाएं भी आप लेखा करें ठीक है अब दोस्तों आपको क्या करना है WhatsApp ग्रोप से जुड़ना है जिसका नमबर मैंने आपको दे दिया 9098609291 ठीक है यह आपको WhatsApp ग्रोप है इस WhatsApp नमबर पर आप मैसेज करेंगे आपको ग्रोप की लिंक मिल जाएगी ठीक है साथ ही एक अपना टेलीग्राम ग्रोप है IAS Study Trick यह टेलीग्राम ग्रोप है तो आप यह टेलीग्राम ग्रोप से जोड़ सकते हूँ ठीक है और वीडियो को लाइक और इस प्रकार से सब्सकाइब का बटन दवा कर बेल आइकन को जरूर दवाएं दोस्तो और रोज सुबह साड़े नौ वजे आपकी कक्छा होती है सुबह साड़े नौ वजे टिर्की वीडियो हिंदी साहत टिर्की वीडियो सब कुछ टिर्क से दोस्तो ठीक है तो वीडियो को लाइक और सेर अबस्त करें वीडियो कैसा लगा कमेंट के माद देम से बताएं आज की वीडियो के लिए बस इतना ही जै हिंद